आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे रिन्यूएबल Energy के सेक्टर में आगे गवर्नमेंट का जो फैसला आया है, इससे बहुत तेज उछाल मिलेगा इन सारे स्टॉक को, स्पेशली जो कोल बेस्ड पावर की अब कटौती होगी। वहां से प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया है कि 2070 तक हमें नेट कार्बन जीरो बनना है। तो ये रिन्यूएबल Energy सेक्टर एक बहुत तगड़ा सेक्टर ऊपर उठेगा। Buy कीजिए, होल्ड रखिए, मल्टी ईयर के लिए इसको भूल जाइए अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके। टॉप तीन पेनी स्टॉक लेके आए हैं आपके लिए लॉन्ग टर्म में फॉर रिन्यूएबल Energy सेक्टर में, जिनका फिनोमिनल ग्रोथ मिल सकता है। स्टॉक नंबर वन से शुरू करेंगे, विंड सेक्टर का स्टॉक है Suzlon Energy. यहां पर एक स्टडी की गई है ओएनएम मार्केट रिसर्च के द्वारा, जिसने बताया है विंड Energy आगे आने वाले समय में 18% के सीएजीआर से बढ़ेगी। इसका मतलब रेवेन्यू हर साल पिछले साल के मुकाबले कम से कम 18% इंक्रीज करेगा। और इंडिया में काफी अपॉर्चुनिटी है विंड Energy की, क्योंकि अभी भी इतनी ज्यादा हार्नेस नहीं कर पाए हैं। देखिए पिछले तीन सालों के मुकाबले 2021 में प्रॉफिटेबल है और इस साल करीब बीस दो सौ करोड़ का प्रॉफिट की बात चल रही है यहां पर। क्या ये एक 2022 की टर्न अराउंड स्टोरी बन सकता है? हमारी पूरी उम्मीद है Suzlon Energy. यस, अगर आप इसमें बिलीव करते हैं तो आपको इस स्टॉक में जरूर निवेश करना चाहिए। तीन पेनी स्टॉकों में से अगर Suzlon Energy का प्राइस देखा जाए तो देखिए ऑन डेली चार्ट काफी अच्छा मोमेंटम है, आठ रुपए दस पैसे तक चला गया है ये, करीब पांच रुपए सत्तर पैसे के लो लेवल से। और अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो अब इसने मोमेंटम ऊपर की तरफ को शुरू कर दिया है। देखिए यहाँ दो रुपए के आसपास पड़ा हुआ स्टॉक था, आठ रुपए हो गया। इसका मतलब किसी ने अगर एक लाख लगाए होते तो अब तक यहां पर उसको चार लाख रुपए मिल गए होते। तो बहुत अच्छा स्टॉक है, आगे भी तेजी से बढ़ोतरी करेगा। रिन्यूएबल Energy आपको एक मल्टी बैगर स्टॉक की तरह से ले रहे हैं। तीनों शेयर होल्डर बहुत अच्छी खबर लेके आए हैं ताकि इनकी लॉटरी लगे, और अगर आपको रातों रात लखपति बनना है तो बहुत अच्छे ऑप्शन है। सेकंड स्टॉक लेके आए हैं रिन्यूएबल Energy का, Borosil Renewable. ये भी एक अच्छी कंपनी है जिसका आगे अगर सोलर Energy की बात की जाए तो ये यहां पर 20% के सीएजीआर से बढ़कर 224 बिलियन की तरह से बढ़ेगी। Borosil Renewable की मार्केट कैप 8000 करोड़ की है, तो एक पेनी स्टॉक की तरह से इसको ट्रीट कीजिएगा। प्रमोटर की होल्डिंग 61%। अच्छी बात इसमें यह है कि प्रमोटर के साथ में एफआईआई भी इसमें हिस्सेदारी ले रहे हैं, 5% के आसपास एफआईआई ने इसमें निवेश किया हुआ है। तो ये स्टॉक अगर रिन्यूएबल Energy के प्राइस की बात करें तो यहां पर अभी भाव 642 के आसपास चल रहा है इस स्टॉक का, और काफी मोमेंटम दिखाया है, 300 से ऑलमोस्ट 750 चला गया था, तो बहुत अच्छा अपटिक बन रहा है इस स्टॉक में। ये स्टॉक का मार्केट में डेब्यू हुआ था 2018 से, देखिए 200 रुपए का शेयर, अब ये यहां पर ऊपर चलकर करीब करीब 646 के आसपास पहुंच गया है। तो बहुत अच्छा मोमेंटम है इस स्टॉक में भी।
अगर आप चाहें तो इसको भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तीसरा स्टॉक है Reliance Power. इसमें बहुत सोलर एंड विंड पावर के सोर्स इंक्लूडेड हैं। ये नए सोर्स ऑफ रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं रादर देन कोल बेस और हाइड्रो बेस, जो कि Reliance Power को एक मल्टी बैगर बना देगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का पुष्ट कर रहे हैं और इन्होंने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो ओडिशा के साथ इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के साथ रिपेमेंट का बात किया है, वो इनके लिए प्रॉफिटेबल कंपनी की तरह से काम करेगा। मार्केट कैप की दृष्टि से ये कंपनी छोटी कंपनी है, पर इसकी सेल्स काफी तगड़ी है। Adani ट्रांसमिशन की market cap to sales ratio देखें तो बहुत कम है और उसका डेप्ट बहुत ज्यादा है। यहां पर Reliance Power का डेप्ट इतना ज्यादा नहीं है, तो उस हिसाब से ये एक फेयर ट्रेड है हमारे हिसाब से। फेयर वैल्यू रेंज 9 से 15 और अगर 29 तक चला जाए तो उसको थोड़ा सा सेल भी कर सकते हैं। यहां पर अगर हम Reliance Power की बात करें तो आज 12 के आसपास भाव चल रहा है और देखिए ये लॉन्ग टर्म में काफी अच्छा मोमेंटम दिखाया है इसने। दो रुपए के आसपास शेयर से बढ़कर बारह रुपए का हो गया, तो ऑलमोस्ट छह गुना शेयर हो चुके हैं इसमें। यूनियन पावर मिनिस्टर ने एनईपी को एक लेटर लिखा है जिसमें बताया गया है कि अगर आपको यहां पर आगे फर्दर कोल पावर प्लांट लगाने हैं तो पहले सीओपी 26 का विजन समझिए। नेट जीरो कार्बन 2070 ऐसे नहीं बन जाएगा। अब नए Green कैपेसिटी को आप इंस्टॉल करना पड़ेगा, डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ेगी। 500 गीगावाट का target है इस फाइनेंशियल ईयर बाय 2030 तक के लिए। तो ये उस हिसाब से सारे के सारे स्टॉक जो है रिन्यूएबल Energy के बहुत तेजी से ऊपर चलेंगे। अगर तीन मुख्य बातों की बात की जाए तो इनएफिशिएंट प्लान जो है वो बंद हो जाएंगे 2023 में, कोल और नॉन फॉसिल बेस की ज्यादा डिमांड रहेगी और 209 गीगावाट अभी करंटली सिर्फ तिरपन प्रतिशत यूटिलाइजेशन है इसका। We are very bullish in this stock. आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। This will trigger a positive momentum और यहां पर तीनों में बराबर बराबर हिस्सेदारी ले सकते हैं। तीन बाय लेवल है, जैसा हमने आपको बताया, हमेशा ट्रायंगल पैटर्न पर निवेश कीजिए। मार्केट अगर फॉल किया तो आपको लोअर लेवल पर वैल्यू बाय मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल को अच्छी इंफॉर्मेशन लगती है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको निवेश करना है तो ट्रायंगल पैटर्न में हमेशा निवेश कीजिएगा। Please consult financial adviser. जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।